बैजनात की स्थानी निवासी मेगना गोस्वामी ने परदीश प्रशाशनिक सेवा परिक्षा में उतकरिष्ट परदर्शन करते वे क्षेतर का नाम रोशन किया है शाक्षातकार के परिणाम में मेगना ने इस परिक्षा को उत्रेंड करके बैजनाद की पहली महिला प्रशाशनिक अधिकारी बनने का गौर्व प्राप्त किया है सरकारी महाविद्याले में गनित विशे के प्रोफेसर अशोक गोस्वामी वा जी एन बी पपरोला की प्रदान चारय शुश्मा गोस्वामी की बेटी मेगना की प्रारंबिक से लेकर जमा दो तक की शिक्षा जी एन वी हिमाचल में हुई है उसके बाद उन्होंने दिल्ली के लेड़ी श्रीराम कॉलेज से गनित आउनर्स में बी ए सी और बाद में दिल्ली की जामिया मालिया इसलामिया सेंटर युनिवरस्टी से गनित विशे में सनात कोद्थर की डिगरी हासिल की उसके बाद उन्होंने दिली में स्कूली बच्चों को पढ़ाने के अतिरिक्त विभिन एंजियो के माध्यम से अध्यन वा रिसर्थ संबंदित कारे किये बरतमान में मेगा गोस्वामी गुडगाओं के मानव रचना इंटरनेशनल स्कूल में बता और अध्यापी का काम कर रही है हिपा में परशिक्षन के बाद उन्हें परदेश में तैसिलधार के रूप में तैनाती मिलेगी मेगना की इस उपलब्दी पर उनके परिजन के अलावा भाजपा महिला मोर्चा की परदेश अध्यक्ष इंदू गोस्वामी वा अन्या परिजनों ने खुशी जाहिर की है महनत तो करी ही है लेकिन सबसे ज़्यादा अगर किसी को क्रेड़ जाता है तो वो मेरे पेरेंट्स है उन्होंने मुझे हमेशा इंस्पायर किया है बाकी तैयारी करी वस महनत करी महनत ही है जो इस पेपर को पास करने में मदद करती है किस से इंस्पैर किया विशेश तौट पर एक तो यह होता है कि आप अपने आसपास के बारे में कितना जानते हो इसकी हमेशा खबर रखनी चाहिए आपके आसपास क्या हो रहा है आपको अपने बारे में जानने की बहुत जरूरत है कि आप ये क्यों करना चाहते हो आपको पता होना चाहिए you should have the right reasons to do it और अगर आपके मन में इच्छा है कि आप समाज की सेवा करना चाहते हो तो अपने आप ही motivation मिलती है इस paper के लिए तैयारी हिमाचल के बारे में पढ़ने का बाकि एक पूरी booklist होती है उससो पढ़ने ही पढ़ती है बाकि एक दम confidence रखना होता है और अपना will power जो है वो रखनी होती है अपना होसला नहीं कोना होता क्योंकि कही बार ऐसा होता है कि आपको लगता है कि अच्छा होगा नहीं होगा एक होसला नहीं छोड़ना होता है इसकी तयारी के दौरान अगे कहां कहां तक अपलाई की अपनी मेरी पांची तक तो मैं बैजनात में ही पड़ी हूँ फिर चटी से मैं जवाहर नवो देविदाले पंडो डिस्टिक मंडी से पड़ी हूँ फिर ग्राजुएशन मैंने लेडी शिराम कॉलेज उनिवर्सिटी ऑफ डेली से करी है मैथेमाटिक्स ओनर्स में और पोस्ट ग्राजुएशन मैंने जामिया मीलिया इस्लामिया सेंट्रल उनिवर्सिटी से करी है उसके बाद कुछ टाइम तक मैंने जॉब करी है और फिर अब यहां की तैयारी है कैसे आगे अब सोचा कि आगे बढ़ने की है अपकी ये तो शुरुवात है ये तो अभी सिस्टम में आई हूँ अभी तो बहुत आगे तक जाना ही है तो जितना आगे तक जा पाऊंगी मेहनत करूँगी काम करूँगी जितना आगे तक जा पाऊंगी जाऊंगी मेरे पास शावद नहीं की मैं अपनी खुशी कैसे ब्यान करूँ और मुझे गर्व है कि मैं मेगना की मा हूँ इसको यही शिक्षा दूँगा कि जिस सेवा में तो आई है यह पब्लिक सेवा है और अपने बिलकुल निष्ठा से और अपने ववेक से इस सेवा में आपकारेड़त हूँ ताके इस पब्लिक को आपकी सेवा से रहत मिले